हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उत्तर प्रदेश के एक समग्र अध्ययन को कंप्लीट किया जा रहा है जो कि परीक्षावाणी की किताब पर आधारित है। इसमें इसके अभी तक हमने 18 अध्याय को कंप्लीट कर लिया है, मतलब कि इसका 17 टोटल अध्याय हो गए हैं। पहला चैप्टर छोड़ के टोटल 18 अध्याय आपके कंप्लीट किए जा चुके हैं। आज का जो हमारा अध्याय है वह उन्नीसवां है, जिसमें उत्तर प्रदेश के राजनीतिक एवं प्रशासनिक ढांचे के संदर्भ में पढ़ते हैं। कि इसमें सबसे पहले आता है कि भारत के लिए जो संघात्मक शासन प्रणाली वाला देश है, भारत जो है वह संघात्मक शासन प्रणाली वाला देश है, लेकिन केंद्र एवं राज्यों के लिए अलग एक ही संविधान है, जिसमें राज्यों का शासन प्रशासन संविधान के अध्याय छः के अंतर्गत अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक अनुरूप संचालित होता है। केंद्र की तरह उत्तर प्रदेश में भी शासन प्रशासन की संसदात्मक प्रणाली लागू है, जिसके तीन प्रमुख अंग हैं, जिसमें कार्यपालिका, जिसमें कार्यपालिका के अंतर्गत राज्यपाल, मंत्रिपरिषद, सचिवालय, निदेशालय और महाधिवक्ता आते हैं। विधानमंडल, विधानमंडल के अंतर्गत आपके राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद आते हैं एवं न्यायालय आता है। तो एक संक्षिप्त रूप में देखा जाए तो इसमें भारतीय संविधान के अनुच्छेद अध्याय छः के अंतर्गत अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक राज्य की शासन व्यवस्था के संदर्भ में अनुच्छेद दिए गए हैं। भारत में एक संसदात्मक शासन प्रणाली है। इसके तीन अंग हैं, जिसमें एक कार्यपालिका, विधानमंडल और न्यायालय आते हैं। कार्यपालिका के अंतर्गत राज्यपाल, मंत्रिपरिषद, सचिवालय, निदेशालय, महाधिवक्ता आते हैं तथा विधानमंडल के अंतर्गत राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद और तीसरा जो सेक्टर आता है, मतलब कि तीसरा जो आपका खंड आता है वह न्यायपालिका होता है। चलिए तो सबसे पहले पढ़ते हैं कार्यपालिका के बारे में। कार्यपालिका में सबसे पहले आते हैं आपके राज्यपाल, जो कि केंद्र के राष्ट्रपति की तरह उत्तर प्रदेश में भी एक राज्य अध्यक्ष की व्यवस्था की गई है, जिसे राज्यपाल या गवर्नर के नाम से जाना जाता है। राज्यपाल राज्य सरकार शब्द का संबोध कराता है, जिसमें राज्य की कार्यपालिका शक्ति इसी में निहित होती है, लेकिन इसका प्रयोग अपने अधीनस्थों के माध्यम से करता है। वह राज्य का संवैधानिक प्रमुख और विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करते समय वास्तविक प्रमुख होता है और राज्य के विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति और राज्य के प्रथम नागरिक राज्यपाल ही होता है। राज्यपाल की नियुक्ति पाँच वर्ष के लिए और राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और उसी की इच्छा पर्यंत यह पद धारण करता है। राष्ट्रपति जब चाहे उसे पद से हटा सकता है और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। केवल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति राज्यपाल से परामर्श लेता है और अनुच्छेद 217 में के अंतर्गत जिले स्तर पर जिला एवं ये आपका 217 के अंतर्गत आता है और अनुच्छेद 233 के अंतर्गत आता है कि जिले स्तर पर जिला एवं सेशन न्यायाधीश की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्यपाल द्वारा की जाती है। जिला न्यायाधीशों से भिन्न व्यक्तियों की न्यायिक सेवा राज्यपाल द्वारा उस समय से उस आ, राज्य से उच्च न्यायालय और लोक सेवा आयोग के परामर्श से की जाती है, जो कि अनुच्छेद दो सौ चौंतीस के अंतर्गत आता है। इसमें राज्य के महाधिवक्ता, लोकायुक्त आदि पद के लिए नियुक्तियाँ राज्यपाल द्वारा ही की जाती है। मंत्रिपरिषद में अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अनुसार राज्यपाल सर्वप्रथम मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और उसकी सलाह पर अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करता है और अनुसूची तीन के अनुरूप पद एवं गोपनीयता की शपथ भी दिलाता है और मंत्रीगण राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं, इसके अंतर्गत आता है। मंत्री पद पर नियुक्त होने के लिए दोनों सदनों के लिए किसी एक सदस्य का होना आवश्यक होता है और ऐसा नहीं है कि इसे छह माह के भीतर उसे किसी एक सदन की सदन की ग्रह सदस्यता ग्रहण करना अनिवार्य हो। मंत्रियों के वेतन भत्ते का निर्धारण समय समय पर विधानमंडल द्वारा किया जाता है और सामान्य तौर पर मंत्रिपरिषद की अवधि पाँच वर्ष की होती है, लेकिन व्यवहार में इसकी अवधि विधानसभा के उसके दलीय बहुमत पर निर्भर करती है। राज्य मंत्रिपरिषद अनेक प्रशासनिक, विधायी और वित्तीय कार्य करती है और यह मंत्रिपरिषद ही राज्य के वास्तविक कार्यपालिका की कार्य करती है और मंत्रिपरिषद की विधानमंडल की ही पथ प्रदर्शक तथा शासन की धुरी होती है और यह एक विचारशील एवं नीति निर्णायक निकाय होती है और मंत्रिमंडल की वह कड़ी है जो शासन के कार्यपालिका अंग को व्यवस्थापिका से जोड़ती है। अब आते हैं मुख्यमंत्री के बारे में। मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका का प्रधान मुख्यमंत्री होता है और वह शासन, राज्य शासन का कप्तान होता है और इसे राज्य मंत्रिमंडल में उसकी विशिष्ट स्थिति होती है और इसमें कार्यों एवं दायित्वों की दृष्टि से प्रधानमंत्री का लघु रूप भी कहा जाता है। सचिवालय के बारे में कि राज्य की वास्तविक कार्यपालिका जो होती है वह मंत्रिपरिषद के सदस्य जनप्रतिनिधि के तौर पर कार्य करते हैं अतः प्रशासन की गूढ़ताओं से अवगत होते हैं और ये आवश्यक नहीं होता है, इसलिए आवश्यक प्रशासनिक सहायता एवं परामर्श के लिए मुख्य सचिव के नेतृत्व में एक विशुद्ध प्रशासनिक निकाय का गठन किया गया है जिसे राज्य सचिवालय कहते हैं। राज्य सचिवालय के प्रशासनिक अध्यक्ष को मुख्य सचिव और प्रत्येक विभागों के सचिव को शासन सचिव कहा जाता है और ये प्राय आईएएस और वरिष्ठ अनुभवी सदस्य इसके अंतर्गत आते हैं। अब आते हैं राज्य सचिवालय का जो पद सोपान क्रम होता है वह मुख्य सचिव, शासन सचिव, अतिरिक्त विशिष्ट सचिव, उप सचिव, सहायक सचिव और सेक्शन अधिकारी या सहायक प्रवर या अवर अधिलिपि चतुर्थ श्रेणी के अंतर्गत आता है। सचिवालय राज्य प्रशासन के पर्यवेक्षण, निर्देशन, नियंत्रण का कार्य करते हैं और सरकारी नीति रचना हेतु आवश्यक सामग्री एकत्र करना और उसका विश्लेषण कर मंत्रिपरिषद के सम्मुख प्रस्तुत करना सचिवालय का कर्तव्य होता है। मुख्य सचिव के बारे में, मुख्य सचिव के संदर्भ में देखा जाए तो राज्य प्रशासन में मुख्य सचिव का पद प्रशासनिक पद सोपानिक में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। राज्य में जो स्थान और कार्य मुख्य सचिव का होता है वह केंद्रीय प्रशासन में वही स्थान और कार्य कैबिनेट सचिव का होता है। मुख्य सचिव राज्य कैडर के आईएएस का वरिष्ठतम अधिकारी होता है और इसकी नियुक्ति निम्न बातों पर ध्यान दी जाती है, जैसे वरीयता, सेवा अभिलेख, कार्य निष्पादन, योग्यता, मुख्यमंत्री का विश्वास और मुख्य सचिव में राज्य प्रशासन की धुरी आती है।
कार्यकारी विभाग के अंतर्गत एक निदेशालय होता है जो कि राज्य प्रशासन में मंत्रिपरिषद राजनीतिक प्रमुख होते हैं। सचिव व सचिवालय में प्रशासनिक प्रमुख के बाद तीसरा अवयव कार्यकारी विभाग जो कि निदेशालय होता है और ऊपर के दोनों अवयवों का संबंध नीति निर्माण से होता है, जबकि कार्यकारी विभाग क्रियान्वयन के लिए प्राथमिकता के लिए जिम्मेदार संस्था होती है। एक शासन सचिव के अंदर कई विभाग होते हैं, जैसे गृह सचिव सचिव गृह के अंतर्गत पुलिस विभाग, जेल विभाग, आंतरिक सुरक्षा विभाग आता है आता है। मंडल, जिला, तहसील एवं ब्लॉक प्रशासन के अंतर्गत राज्य के विभिन्न विभागों की कार्यात्मक इकाइयाँ तक नीचे फैली होती है और उनके सबके अपने विभाजन के स्तर पर इसमें होते हैं। सामान्य एवं राजस्व प्रशासन में विभागाध्यक्ष के बाद मंडलायुक्त जो कि मंडल स्तर पर होता है, जो अपने मंडल की शांति व्यवस्था, राजस्व वसूली तथा अन्य कार्यों की देखता भी है। मंडल के नीचे जिलाधिकारी के नेतृत्व में जिले होते हैं और जिले के नीचे तहसील होती है और इसमें एसडीएम के नेतृत्व में यह कार्य करती है। विकास प्रशासन में सबसे नीचे ब्लॉक, ब्लॉक के नीचे जिला, ऊपर जिला और जिला के ऊपर राज्य स्तरीय विभाग आता है और यह एक प्रक्रिया एक चयन के रूप में चलती है। इस प्रकार पुलिस, शिक्षा, स्वास्थ्य, विद्युत आदि विभागों के लिए अलग अलग पद सोपान है। महाधिवक्ता के बारे में, महाधिवक्ता को संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अनुसार राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और उसी के प्रसाद पर्यंत वह पद धारण करता है। इस पद पर नियुक्त होने के लिए आवश्यक है कि वह भारत की नागरिक हो और दस वर्ष से अधिक समय से न्यायिक कार्य से जुड़ा हुआ हो और कम से कम दस वर्ष से उच्च न्यायालय में अधिवक्ता का कार्य किया गया हो। वह विधि विषयों पर राज्यपाल को सलाह देता है और राज्यपाल द्वारा सौंपे गए विधि संबंधी कार्यों का संपादन भी करता है और वह सदनों की बैठकों में भाग ले सकता है, बोल सकता है, लेकिन मतदान नहीं कर सकता है। अब आता है दूसरा स्तंभ विधानमंडल के बारे में। विधानमंडल जो होता है वह राज्य में विधि निर्माण के लिए विधानमंडल की व्यवस्था की गई है, जिसके तीन अंग होते हैं, राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद। राज्यपाल जो होते हैं वह विधानमंडल में सबसे ऊपर राज्यपाल का स्थान होता है और इनके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून प्रवर्तन नहीं आता है। राज्यपाल सदनों का अधिवेशन आहूत करना, सत्रावसान करता है, विधानसभा का विघटन करता है, दोनों सदनों में अभिभाषण करता है, निम्न सदन में बजट रखवाता है, साक्ष्यों की निर्भरताओं का विनिश्चय करता है, विधेयकों को राष्ट्रपति के पास भेजने के लिए आरक्षित रखता है तथा विशेष परिस्थितियों में जब सदन का सत्र न हो अध्यादेश जारी करता है और ये सभी राज्यपाल के विधायी कार्य होते हैं। विधान परिषद के बारे में, जो कि उच्च सदन के ऊपर उत्तर प्रदेश राज्य विधान परिषद का गठन उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया और वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कुल सौ सदस्य हैं। इस परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है, जिसमें कुल सदस्यों का एक बटे तीन विधानसभा के सदस्यों द्वारा, एक बटे तीन नगर निकायों और जिला वार्डों तथा स्थानीय प्राधिकरणों द्वारा और एक बटे बारह विश्वविद्यालयों के तीन वर्ष से अधिक पुराने स्नातकों द्वारा, एक बटे बारह माध्यमिक से ऊपर के शिक्षण संस्थाओं के अध्यापकों द्वारा और शेष एक बटे छह भाग सदस्यों को राज्यपाल द्वारा राज्य के विशिष्ट व्यक्तियों में से नाम निर्देशित किया जाता है।
यह एक स्थायी सदन होता है जिसमें एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त होते हैं और इसके प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। इस सदस्य का सदस्य होने के लिए आवश्यक है कि वह भारत का नागरिक हो, तीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और निर्धारित प्रारूप के अनुसार शपथ प्रदान करता है। विधान परिषद के सदस्य अपने ही सदस्यों में से एक सभापति, एक सभापति का चुनाव करते हैं और वैसे तो यह एक उच्च सदन है, लेकिन विधेयकों को पारित किए जाने के मामले में विधानसभा की इच्छा सर्वोपरि होती है और विधेयक प्रायः उसी रूप में पारित होता है जिस रूप में विधानसभा उसे पारित कराना चाहती है। विधान परिषद उसे मात्र प्रथम बार तीन मास और द्वितीय बार एक मास तक अपने पास रोक सकती है और धन विधेयक के मामले में विधानसभा की सर्वोच्च स्थिति होती है। विधानसभा के बारे में जो कि निम्न सदन या सामान्य सभा होती है और इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार विधानसभा में 60 से कम और 500 से अधिक सदस्य नहीं होते। वर्तमान में अपने प्रदेश में विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या 404 होती है, जिसमें निर्वाचित सदस्य 403 होते हैं और एक एंग्लो इंडियन मनोनीत किया जाता है। और 25 जनवरी 2020 को लागू हुए संविधान की 104वीं संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के पश्चात एक एंग्लो इंडियन के सदस्य को नामित कर दिया का प्रावधान समाप्त कर दिया गया। उत्तराखंड के गठन के पूर्व इसमें जो विधान 425 थे और ये सदस्य राज्य विधानसभा के क्षेत्रों में वयस्क मतों के प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, जो कि 18 वर्ष से ऊपर रहे। विधानसभा का सदस्य चुने जाने के लिए आवश्यक है कि वह भारत का नागरिक हो, 25 वर्ष की आयु का ना हो, निर्धारित प्रारूप के अनुसार शपथ ग्रहण करता हो और इन अर्हताओं के अतिरिक्त इन बातों को निम्न बातों को नहीं होना चाहिए, जैसे दिवालिया ना हो, विकृत चित्र ना हो, कोई लाभ का पद ना धारण करता हो, भारत की नागरिकता ना खो दिया हो। सदस्य चुने जाने के बाद और पद ग्रहण करने से पहले प्रत्येक सदस्य को राज्यपाल या उसका प्रतिनिधि तीसरी अनुसूची के अनुसार शपथ दिलवाता है। सदस्यों के वेतन भत्तों की अवधारणा समय समय पर सभा द्वारा की जाती है। राज्य विधानसभा में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होता है, जिसे नई विधानसभा के सदस्यों द्वारा अपने में ही चुना जाता है। राज्य विधानसभा के प्रति मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होती है, जो कि विधानसभा पर उसका नियंत्रण रखती है। इसकी समितियों में सदस्यों के पास इतना समय और सुविधाएँ नहीं होती हैं कि वह प्रत्येक मामले पर गहनता से विचार कर सके और अतः सदनों में विभिन्न प्रयोजनों के लिए समितियां बनाने की व्यवस्था होती है और कुछ समितियां दोनों सदनों की अलग अलग तो कुछ संयुक्त होती हैं। सदनों की कुछ समितियां निम्न प्रकार से होती हैं, जैसे प्रत्यायोजित विधि निर्माण समिति, आश्वासन समिति, लोक लेखा समिति, निगम समिति, विशेष अधिकार समिति, याचिका समिति और आवास समिति आदि आती है। नेता विरोधी दल के बारे में, जो कि राज्य विधानसभा में द्वितीय सबसे बड़ी पार्टी है, जो कि सरकार के सम्मिलित न होने के नेता विरोधी दल का नेता मान्यता देते हुए राज्य के कैबिनेट स्तर के मंत्री के समान सुविधाएँ प्रदान की जाती है। उन्हें एक पृथक कार्यालय, वेतन या भत्ता, सुसज्जित आवास आदि की निःशुल्क सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं।
सचिवालय में यह राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों को पृथक पृथक अपने सचिवालय और सचिव होते हैं, जो कि उनकी कार्यप्रणालियाँ राज्य सरकार के अन्य सचिवालय और सचिवों में पूर्णतः स्वतंत्र होती हैं। अब तीसरा स्तंभ आता है न्यायपालिका के बारे में, जो कि तीसरा महत्वपूर्ण अंग है। इसका मुख्य कार्य विधि की व्याख्या करना होता है और यह विधायिका कार्यपालिका पर होता है, नियंत्रण स्थापित करता है और यहाँ पर ये निकाय एक विधान या संविधान से परे जाकर कार्य करते रहते हैं। न्यायपालिका को नागरिकों के अधिकारों की रक्षा को संविधान का सजग प्रहरी कहा जाता है और उत्तर प्रदेश में न्याय प्रशासन के शीर्ष स्तर पर एक उच्च न्यायालय होता है और उच्च न्यायालय के अंतर्गत अनेक अधीनस्थ न्यायालय आते हैं, जैसे जिला न्यायालय, पारिवारिक न्यायालय, उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, विधिक सेवा समितियां आती हैं। अब आता है उच्च न्यायालय के बारे में, जो कि उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ इलाहाबाद और खंडपीठ लखनऊ में है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की जो स्थापना है इसे अठारह सौ छियासठ में किया गया। वर्तमान में इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या एक सौ साठ है और संविधान में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या निश्चित नहीं की गई है। यह संख्या न्यायालय में पड़े लंबित मामले पर निर्भर होती है। उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है जिसके अभिलेखों को साक्षिक महत्व के रूप में स्वीकार किया जाना और न्यायालय में इसे प्रश्नगत नहीं बनाया जा सकता है, जिसमें न्यायालय के अवमान के लिए दोषी व्यक्तियों को दंडित करने की शक्ति निहित होती है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति को उस राज्य के राज्यपाल से और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए उस राज्य के मुख्य न्यायमूर्ति से परामर्श लेना होता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति बासठ वर्ष की आयु के लिए की जाती है और इस न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए आवश्यक है कि वह भारत का नागरिक हो, कम से कम दस वर्ष तक किसी न्यायिक पद पर कार्य किया और इतने वर्ष में उच्च न्यायालय में अधिवक्ता रहा हो। नियुक्ति के बाद राज्यपाल द्वारा शपथ दिलाया जाता है तथा इसमें विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति द्वारा कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है और जब कोई व्यक्ति अपने अधिकारों के प्रवर्तन के लिए न्यायालय में आता है तो न्यायालय ऐसे व्यक्ति को अनुतोष प्रदान करता है जिसमें निर्देश, आदेश, रिट जारी कर सकता है। और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अनुसार उच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी करता है, जिसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषणा आती है। अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस के अंतर्गत उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय अधिकरणों आदि का अधीक्षण करता है। जिला न्यायालय के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिला न्यायालयों में न्यायिक जिलों में बांटा गया है, जिसमें प्रत्येक जिले का नियंत्रण एक जिला न्यायाधीश के अधीन होता है और जिला जज के अतिरिक्त जिले स्तर का एक और न्यायाधीश जिला सेशन जज होता है, जिसमें दोनों जजों की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्यपाल द्वारा की जाती है। जिला या सेशन जज के नीचे की अधीनस्थ न्यायिक सेवा दो भागों में, जिसमें उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा, उत्तर प्रदेश उच्चतर न्यायिक सेवा में विभक्त किया जाता है और इनकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय और लोक सेवा आयोग के परामर्श से की जाती है और ऐसी नियुक्तियां प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर की जाती हैं। फिर आता है कि प्रदेश के जिलों में जिला एवं सत्र न्यायालय के अतिरिक्त जिला या तथा सत्र न्यायालय, लघुवाद न्यायाधीश, सिविल जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन के न्यायालय स्थापित होते हैं। इसके अतिरिक्त दंड न्यायालय में कानपुर महानगर में मुख्य मेट्रोपॉलिटिकल मजिस्ट्रेट, अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटिकल मजिस्ट्रेट व अन्य जनपदों में मुख्य न्यायाधीश मजिस्ट्रेट, अतिरिक्त मुख्य न्यायाधिक मजिस्ट्रेट, न्यायिक मजिस्ट्रेट के न्यायालय भी स्थापित हैं और जिले स्तर पर सभी न्यायालयों में उच्च न्यायालय का नियंत्रण भी रहता है। राजस्व परिषद के बारे में, जो कि राजस्व संबंधी मामलों की अपील सुनवाई के लिए प्रदेश में सबसे शीर्ष न्यायालय राजस्व परिषद है, जो कि प्रयागराज में और इस परिषद के नीचे राजस्व मामले की सुनवाई क्रमशः निम्न स्तर पर होती है, जैसे आयुक्त या कमिश्नर स्तर पर, कलेक्टर स्तर पर, अतिरिक्त कलेक्टर पर और सबसे नीचे सहायक कलेक्टर स्तर पर होती है। अब आते हैं पारिवारिक न्यायालय। पारिवारिक न्यायालय का अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के अंतर्गत प्रदेश के समस्त मंडलीय मुख्यालयों में एक पारिवारिक न्यायालय की स्थापना की गई, परंतु बाद की संख्या के आधार पर लखनऊ और कानपुर नगर दो दो पारिवारिक न्यायालय स्थापित किए गए। इन न्यायालय में विवाह, भरण पोषण, पति पत्नी और बच्चों की संरक्षितता आदि के मामले में निस्तारित किए जाने का प्रावधान किया गया। अब आती है लोक अदालत, जिसे उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान के बयालीस में संविधान संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों के एक अनुच्छेद द्वारा उनतालीस का को जोड़कर समाज के कमजोर वर्गों में निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था की गई है। इसी धारा के में केंद्र प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सतासी में विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी पारित किया गया और इस परिप्रेक्ष्य में राज्य स्तर पर उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण की स्थापना की गई और ये प्राधिकरण लोक अदालतों के माध्यम से न्यायालय में व न्यायालय से बाहर लंबित समस्त प्रकार के विवादों को समाप्त करने, विधिक अधिकारों के प्रति जन जागरण तथा समाज के निर्बल वर्गों को निःशुल्क विधिक सेवा उपलब्ध कराए जाने की दिशा में सतत प्रयासरत होते हैं। इन समितियों तथा अदालतों में केवल वे आवेदक और अपने मामले प्रस्तुत कर सकते हैं जिनकी वार्षिक आय कम है और अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग, महिलाओं और सैनिकों पर किसी भी प्रकार का प्रतिबंध नहीं होता है। इन समितियों के द्वारा किए जाने वाले तीन मुख्य आधार हैं, जैसे प्रचार प्रसार, निःशुल्क कानूनी परामर्श, सहायता तथा सुलह समझौता द्वारा शीघ्र ही वादकारियों को न्याय दिलाना होता है। इन लोक अदालतों में दीवानी, फौजदारी, चकबंदी, राजस्व, विवाह एवं तलाक, भरण पोषण एवं अन्य प्रकार के ऐसे मामले का विचार किया जाता है तो इनके संदर्भ में आता है। अब आता है स्थानीय स्वायत्त शासन के बारे में, जिसमें आती है पंचायती राज प्रणाली, जो कि स्वतंत्रता के बाद संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश में पंचायतों के लिए उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पारित किया गया और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पंचायतों की स्थापना शुरू हो गई और 1955 तक आते आते पंचायतों के दूसरे चुनाव के बाद पंचायत अदालतों का नाम न्याय पंचायत कर दिया गया। उन्नीस सौ इकसठ बासठ में केंद्र के निर्देशानुसार राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश क्षेत्र समिति जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ पारित कर त्रिस्तरीय, जिसमें ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला परिषद प्रणाली लागू की गई और तीनों को एक सूत्र में जोड़ दिया गया। ऐसा बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के आधार पर किया गया। उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा पंचायतों में एक रूपता लाने, समय पर चुनाव सुनिश्चित करने, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ करने, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा उद्देश्य से संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन करके अध्याय नौ जोड़ा गया और अनुच्छेद दो सौ ए से दो सौ तैंतालीस ओ तक इससे संबंधित विभिन्न व्यवस्थाएं दी गई। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के क्रम में उत्तर प्रदेश पंचायत विधि संशोधन विधेयक उन्नीस सौ चौरानवे पारित किया गया और बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को ये देश में प्रवृत्त हुआ और इस अधिनियम में राज्य में तीनों स्तर की पंचायतों में एक रूपता लाने का प्रयास किया गया। साथ ही पंचायतों की संगठन संरचना, S C S T O B C में एवं महिला आरक्षण, निश्चित कार्यकाल निर्वाचन, वित्त, वित्त आयोग की स्थापना, पंचायत के कृत्य, शक्तियों और उत्तरदायित्व आदि के संबंध में व्यापक व्यवस्था की गई। पंचायतों को सुशासन की इकाई के रूप में सक्षम बनाने और आर्थिक रूप से सुदृढ़ करने के लिए संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में उल्लिखित विभागों में सोलह कार्य पंचायतों को हस्तांतरित किए गए और प्रदेश में पंचायतों की त्रिस्तरीय व्यवस्था को लागू किया गया। अब आती हैं जिला पंचायतें, जो कि त्रिस्तरीय व्यवस्था में सबसे शीर्ष स्थान लेती हैं, जिनके अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चुनाव जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा किया जाता है और उनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चुने जाने से एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जाता है। जिला पैक्स के सदस्यों का चुनाव क्षेत्र की पैक्स जनता द्वारा किया जाता है और जिला पंचायत का सचिव जिले का मुख्य विकास अधिकारी या पंचायत अधिकारी होता है। जिला पंचायत अपने सदस्यों में से छह प्रकार की समितियां बनाती है, जिसमें प्रशासनिक समिति, नियोजन एवं विकास समिति, शिक्षा समिति, निर्माण कार्य समिति, स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति, जल प्रबंधन समिति। जिला पंचायत में संपूर्ण जिले में पंचायतों के लिए योजना बनाने और समन्वय करने संबंधी कार्य किए जाते हैं। अब आती है क्षेत्र पंचायत के बारे में कि त्रिस्तरीय व्यवस्था में द्वितीय स्तर पर क्षेत्र पंचायत होता है। प्रत्येक क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख और एक उप प्रमुख होता है। प्रमुख का चुनाव ग्राम सभा द्वारा चुने गए क्षेत्र पंचायत के सदस्यों द्वारा होता है और क्षेत्र पंचायत प्रमुखों के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चुने जाने से दो वर्षों के भीतर नहीं लाया जाता है और ऐसे प्रस्ताव के लिए कम से कम दो तिहाई सदस्यों की सहमति आवश्यक होती है और क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत एवं ग्राम पंचायत के बीच कड़ी के रूप में कार्य करता है और इस पंचायत का सचिव बीडीओ होता है और यहाँ भी वही छह समितियां बनाई जाती हैं जो जिला पंचायत में बनाई जाती हैं। अब आता है ग्राम पंचायत, जो कि सबसे निचले स्तर पर ग्राम पंचायत का होती है। ग्राम पंचायत का अध्यक्ष प्रधान होता है और जिसका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा के 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के मतदाताओं द्वारा किया जाता है। ग्राम पंचायतों के सदस्यों का चुनाव भी प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा करती है और ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने वाले न्यूनतम आयु इसकी इक्कीस वर्ष होती है। ग्राम पंचायतों के सदस्यों की संख्या का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर होता है, जिसमें नौ सौ निन्यानवे तक की जनसंख्या पर नौ, एक हज़ार से एक सौ एक हज़ार एक सौ नौ सौ निन्यानवे में ग्यारह, दो हज़ार से दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक तेरह, तीन हज़ार से अधिक पर पंद्रह सदस्य होते हैं। प्रत्येक ग्राम सभा में वर्ष में दो दो आम बैठक जो कि एक रबी फसल के कटने के बाद और दूसरी फसल कटने के बाद रबी खरीफ फसल के कटने के बाद होती है। किसी ग्राम पंचायत की प्रथम बैठक उसके गठन के तीस दिन के भीतर होना अनिवार्य होती है। इसमें सामान्यतः प्रत्येक मास में एक बैठक होनी चाहिए, जो दो बैठकों के बीच दो मास के अधिक अंतर नहीं होना चाहिए। किसी ग्राम प्रधान को हटाने के लिए पंद्रह दिन पूर्व सूचना देकर ग्राम सभा की विशेष बैठक बुलाई जाती है और बैठक के लिए ग्राम सभा के एक कम से कम एक तिहाई सदस्यों का होना अनिवार्य और इस बैठक में उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रधान को हटाया जा सकता है और यदि बैठक में प्रधान को हटाने संबंधी प्रस्ताव पास ना हो तो ऐसा ही दूसरा प्रस्ताव इस बैठक में एक वर्ष के बाद ही लाया जा सकता है। नगर निकाय प्रणाली जो कि उत्तर प्रदेश में नगर स्वायत्त शासन की शुरुआत को 1916 में तब हुई थी जब नगरों के लिए राज्य विधानमंडल द्वारा संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधिनियम 1916, संयुक्त प्रांत नगरपालिका अधिनियम 1916 पारित किए गए और इन दोनों अधिनियमों के परिप्रेक्ष्य में राज्य के प्राय सभी नगरों में यथास्थिति नगर निगमें, नगर पालिका परिषदें, नगर क्षेत्र समितियां और अधिसूचित क्षेत्र समितियां स्थापित की गई हैं। स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ उनसठ में एक और अधिनियम पारित किया गया और इन निकायों में कुछ नई व्यवस्थाएं की गईं। संवैधानिकता के अभाव, नाजुक वित्तीय स्थिति आदि के कारण ये निकाय समुचित ढंग से कार्य नहीं कर पा रहे थे और उन्नीस सौ तिरानवे में केंद्र सरकार द्वारा संविधान के चौहत्तरवें संविधान संशोधन करके एक नया अध्याय नौ का जोड़ा गया और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस पी से जेड जी तक इनके लिए विशेष व्यवस्था की गई। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद उत्तर प्रदेश में में सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के नाम से एक नई कानून बनाया गया और इस अधिनियम में राज्य के संपूर्ण नगरीय क्षेत्रों को तीन भागों में विभक्त किया गया, लेकिन वर्तमान में इसके चार प्रकार हैं और नगरों की घोषणा राज्यपाल करता है, जिसमें पहला आता है कि दस लाख से अधिक आबादी वाले महानगरीय क्षेत्र जिसमें नगर निगम की स्थापना की गई। दूसरा आता है पाँच लाख या अधिक दस लाख से अधिक कम आबादी वाले बृहत्तर नगरीय क्षेत्र जिसमें नगर निगम की स्थापना की गई। तीसरा आता है एक लाख या अधिक किंतु पाँच लाख से कम आबादी वाले लघुतर नगरीय क्षेत्र जिनकी नगर पालिका परिषद की व्यवस्था की गई। चौथे आते हैं पंद्रह हजार या एक लाख से कम आबादी वाले संक्रमणशील क्षेत्र जिनके लिए नगर पंचायत की व्यवस्था की गई। अब आता है सबसे पहले नगर निगम के बारे में। नगर निगम जो है, नगर निगमों की संरचना जो होती है एक नए प्रमुख या मेयर, एक उप मेयर और तीन प्रकार के सभासदों में होती है और नगर प्रमुख नगर की वयस्क जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है और इनकी सहायता के लिए एक उपनगर प्रमुख और एक वर्ष के लिए सभासदों द्वारा चुना जाता है और मिनर मेयर जो होता है वह चुने जाने वाले राज्यों के आरक्षण नियमों का ध्यान रखा जाता है और नगर प्रमुख पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है और पद ग्रहण तिथि से दो वर्ष तक उसके खिलाफ आवश्यक प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। यदि दो वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है तो वह पास नहीं हुआ तो उसे पुनः तिथि से दो वर्ष तक यह प्रस्ताव नहीं ला सकते।
सभासदों में तीन प्रकार के सभासद होते हैं, जिसमें निर्वाचित, मनोनीत, पदन होता है। निर्वाचित सदस्य प्रत्येक वार्ड में एक एक चुने जाते हैं, जिनके लिए आवश्यक है कि उनका नाम निर्वाचक सूची में हो, उम्र इक्कीस वर्ष से कम ना हो, विधानमंडल का सदस्य होने की योग्यता रखता हो। निगम में निर्वाचित सदस्यों की संख्या साठ से कम और एक सौ दस से अधिक नहीं हो सकती और निगम में मनोनीत सदस्य में पाँच से दस के बीच होता है, जो कि राज्य सरकार द्वारा मनोनीत किया जाता है और मनोनीत सदस्यों को मत देने का अधिकार नहीं होता है। पदेन सदस्यों में नगर क्षेत्र वाले एमपी, एमएलए, राज्यसभा और विधानसभा के सदस्य आते हैं और सदस्यों के निर्वाचन के आरक्षण के नियमों का पालन किया जाता है। निगम का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और किसी भी ऐसे पूर्व राज्य सरकार द्वारा विघटन किया जाता है, लेकिन विघटन की तिथि जो होती है वह छः माह के भीतर चुनाव कराना अनिवार्य होता है। निगम के लिए मुख्य नगर अधिकारी, जिसमें नगर आयुक्त, मुख्य अभियंता, नगर स्वास्थ्य अधिकारी आदि की नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा की जाती है, लेकिन इन्हें वेतन निगम निधि के द्वारा दिया जाता है। निगम सभा में अनेक समितियां होती हैं, लेकिन इनकी संख्या बारह से अधिक नहीं होती। निगम का बजट निगम के सचिव या आयुक्त द्वारा किया जाता है और निगम की आय के स्रोतों में स्वयं द्वारा लगाए गए कर, राज्य अनुदान, केंद्र अनुदान, वित्त आयोग की सिफारिशों पर राज्य सरकार द्वारा दिया गया भाग सम्मिलित होता है। निगम अपने नगरीय क्षेत्र के विकास के लिए अनेकों प्रकार करती है, अनेकों प्रकार के कार्यों को करता है। अब दूसरा आता है नगरपालिका परिषद, जो कि नगरपालिका परिषद की रचना एक अध्यक्ष जो कि प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुना जाता है, उसमें एक उपाध्यक्ष और तीन अन्य सदस्य होते हैं। परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या पच्चीस से पचपन होती है और निर्वाचित सदस्यों की संख्या तीन से पाँच के बीच होती है। इसमें वार्ड के बजाय कक्ष होते हैं और इस परिषद में समितियों की संख्या पाँच से अधिक नहीं होनी चाहिए और अन्य सभी समितियों में पाँच से अधिक नहीं होनी चाहिए। सब मामले में ये प्राय निगम जैसी स्थिति में होते हैं। नगर पंचायतें जो होती हैं उसमें एक अध्यक्ष जो कि प्रत्यक्ष निर्वाचित होता है, एक उपाध्यक्ष जो कि अप्रत्यक्ष निर्वाचित होता है और तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। निर्वाचन सदस्यों की संख्या दस से कम और चौबीस से अधिक नहीं होती और मनोनीत सदस्यों की संख्या दो या तीन होती है और शेष मामलों में लगभग निगमों की स्थिति जैसी होती है। अब आता है विशेष संगठन के बारे में, जिसमें आता है लोकायुक्त, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर में उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर पारित किया गया। इस अधिनियम के तहत चौदह सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को उत्तर प्रदेश प्रथम लोकायुक्त न्यायमूर्ति विशंभर दयाल को नियुक्त किया गया और लोकायुक्त की सहायता के लिए एक उप लोकायुक्त की भी नियुक्ति की गई। लोकायुक्त रूप लोकायुक्त का जो कार्यकाल है पहले छः वर्ष निर्धारित था, लेकिन जून जुलाई दो हज़ार बारह तक आते आते इसे अब आठ वर्ष कर दिया गया और इस पद पर सेवानिवृत्त न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। लोकायुक्त संगठन स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य राज्य के उच्चतम स्तर से लेकर निम्न स्तर तक अधिकारों का दुरुपयोग, भ्रष्टाचार, कदाचार संबंधी शिकायतों, अभिकथनों का अन्वेषण करना और राज्य सरकार के संबंध में अपनी संस्तुति भेजना होता। इस संगठन का महत्वपूर्ण या कारगर संघ विशेष पुलिस स्थापना होती है और इसका कार्यपालिका के प्रभाव से मुक्त एवं स्वतंत्र होता है। राज्य क्षेत्र के न्यायालयों, कैग, विधानमंडल, यूपीपीएससी, निर्वाचन आयोग, केंद्रीय सरकार के विभागों, ग्राम सभाओं तथा राज्यपाल को छोड़कर से सभी के विरुद्ध जांच करने का अधिकार लोकायुक्त को दिया जाता है।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा प्राधिकरण के बारे में, जो कि सरकारी कर्मचारियों की सेवाओं से संबंधित मामलों की संख्या सामान्य न्यायालयों में निरंतर बढ़ता जा रहा है, जिससे कर्मचारियों, अधिकारियों, निगमों, साथ ही साथ कंपनियों और उनके धन एवं समय का अपव्यय होता है। और ये इस कठिनाई को दूर करने के लिए उन्नीस सौ छिहत्तर में उत्तर प्रदेश लोक सेवा प्राधिकरण की स्थापना की गई और कर्मचारियों को शीघ्र और सस्ता न्याय मिल सके। राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में, इसके स्थापना राज्य में मानवाधिकारों के संरक्षण के लिए मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे पारित किया गया, जो कि धारा 21 के तहत राज्य मानवाधिकार गठन सात अक्टूबर 2002 को किया गया। राज्य सूचना आयोग, जो कि सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 15 के तहत राज्य सूचना आयोग का गठन 14 सितंबर 2005 को किया गया और जबकि राज्य में प्रथम सूचना आयुक्त न्याय एम ए खान और 22 मार्च 2006 को पदासीन हुए और मुख्य सूचना आयुक्त तथा अन्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल पाँच वर्ष पैंसठ वर्ष की आयु है, जो कि पहले हो तक हो सकता है। यहाँ पर आपका ये टॉपिक फिनिश होता है। अब आते हैं इसके प्रश्नों के बारे में, जिसमें पहला प्रश्न आता है कि किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती प्रणाली की सिफारिश की हुई थी। ऑप्शन ए बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन बी अशोक मेहता समिति, ऑप्शन डी सी राव समिति और ऑप्शन डी सिंघवी समिति। ऑप्शन ए आता है बलवंत राव मेहता समिति। निम्न में से किसका प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है? पहला प्रधान, दूसरा क्षेत्र प्रमुख, तीसरा जिला पंचायत अध्यक्ष, चौथा सरपंच, पांचवा पंच। तो इसमें से बताना है। तो इसमें आपका प्रधान का जो प्रत्यक्ष चुनाव होता है, अध्यक्ष सरपंच का होता है और पंच का होता है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कि निम्न में से किस नगर निगम नगर में नगर निगम नहीं है। ऑप्शन ए दिया गया है Aligarh, option B Moradabad, option C Saharanpur, option D Azamgarh. तो आजमगढ़ में कोई नगर निगम नहीं है। उत्तरांचल गठन के बाद उत्तर प्रदेश में कितने विधानसभा क्षेत्र शेष बचे हैं? तो ये आपके 403 हैं। उत्तर प्रदेश लोकायुक्त पद का सृजन किया गया है, तो इसका पद का सृजन कब किया गया? 1975 में। राज्यपाल के संबंध में क्या सही नहीं है? ऑप्शन ए दिया गया है कि उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन बी दिया गया है कि वह एक से अधिक राज्यों को राज्यपाल हो सकता है। ऑप्शन सी वह राज्य पाँच वर्ष तक पद धारण करता है। ऑप्शन डी राज्य व्यवस्थापिका द्वारा हटाया जाता है, तो ऑप्शन डी आएगा। उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह नहीं है, तो इसके अंतर्गत जो राजकीय चिन्ह नहीं है वह मोर नहीं है। नेक्स्ट आता है कि सूची एक और दो को सुमेलित करना है, जिसमें आपके जनपद और मुख्यालय दिए गए हैं। तो इसमें आपका जो जनपद जालौन है वह आता है आपका उरई जनपद के अंतर्गत, कानपुर देहात अकबरपुर में, संत रविदास नगर भदोही में, कुशीनगर जो आता है वह पंडरौना में आता है, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट आता है उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। उत्तर प्रदेश का जो राजकीय पुष्प आता है वह आता है आपका टेशु।
नेक्स्ट आता है कि राज्यपाल संबंधी निम्न कथनों में से कौन सा मैं सही चुनाव करें। पहला कि उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, वह लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता रखता हो, वह एकाधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। तो इसके अंतर्गत बताना है आपको कि कौन सा उत्तर इसमें सही होगा। तो इसमें जो आपका उत्तर होगा ऑप्शन डी होगा, क्योंकि इसमें दूसरा और चौथा कथन सही है। नेक्स्ट आता है कि पंचायती राज एक व्यवस्था है जिसमें पहला आता है स्थानीय स्वशासन की, दूसरा जैव संबंधों के समान त्रिस्तरीय प्रणाली की, तीसरा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की, चौथा पद सोपानिक संरचना की। तो इसके अंतर्गत आपका पहला, दूसरा, तीसरा कथन इसमें सही है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कथन एवं कारण में कि स्थानीय स्तर पर ग्रामीण मामलों के प्रबंधन में राजनीति का अंतः खेल कम हो गया है। कारण आता है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद ग्रामीण स्थानीय संस्थानों का पुनरुत्थान हुआ है, तो इसके अंतर्गत आपका ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट आता है कि उत्तराखंड गठन से पूर्व राज्य विधान परिषद सदस्यों की संख्या थी, तो इसमें एक सौ आठ थी। नेक्स्ट आता है कि राज्य के पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं के लिए आरक्षण है, तो पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं के लिए कुल एक तिहाई आरक्षण का स्थान है। नेक्स्ट आता है उत्तर प्रदेश में किसी नगर का मेयर होता है। पहला नगर का प्रथम नागरिक होता है, दूसरा नगर निगम का पदेन सदस्य होता है, तीसरा कार्यकारिणी समिति का पदेन सभापति होता है, चौथा कार्यपालक मशीनरी का पूर्ण नियंत्रण करता है। तो इसके अंतर्गत बताना है तो इसमें ऑप्शन बी होगा, क्योंकि इसमें पहला, दूसरा, तीसरा कथन सही है। नेक्स्ट आता है उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है। उत्तर प्रदेश के राजकीय पक्षी जो है वह सारस आता है, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवनटीन नंबर का कि मुख्य मेट्रोपॉलिटिकल मजिस्ट्रेट है, तो मुख्य मेट्रोपॉलिटिकल मजिस्ट्रेट कानपुर में है। पंचायत चुनाव लड़ने के लिए एक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए, तो न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? यह आती है आपकी इक्कीस वर्ष। नेक्स्ट आता है प्रदेश के नगरों में मेयरों का निर्वाचन होता है। नगरों का निर्वाचन आपका सीधे नगर के निर्वाचकों द्वारा होता है। राज्य की सत्रहवीं विधानसभा का चुनाव में महिलाएँ निर्वाचित हुई हैं, तो इसमें टोटल आपकी बयालीस महिलाएँ निर्वाचित हुई हैं। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी जो हैं वह नहीं रहे हैं। गोविंद वल्लभ पंत, टी एन सिंह, राम नरेश यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं सही नहीं है। पहला आता है कि उत्तर प्रदेश में कुल नगरों में नगर निगम की हैसियत प्राप्त कर ली है। दूसरा आता है कि नगरों के एक निगम की हैसियत राजनीतिक कारणों पर दी जाती है। ऑप्शन सी आता है कि कुछ नियम हैं जिनके आधार पर नगर निगम का सृजन किया जाता है और ऑप्शन डी आता है कि नगर निगमों के लिए एक अलग कानून है। तो इसके अंतर्गत बताना है आपको कि कौन सा उत्तर सही होगा, तो इसमें आपका ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट आता है ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन कि अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएँ मुख्यमंत्री रही हुई हैं? तो दो मुख्यमंत्री रही हैं, तो ऑप्शन सी होगा। गौतम बुद्ध नगर नगर जिले का मुख्यालय स्थित है, तो यह कहाँ पर है? नोएडा में।
नेक्स्ट आता है कि यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन रहे हैं? तो यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन रहे हैं। यहाँ पर यह सीरीज फिनिश होती है, मतलब कि आज का ये जो चैप्टर था वह फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे, तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।